नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है संजीव वार्षने और आप देख रहे हैं टेलीकॉम गुरू यूटीब चैनल आज हम बात करने वाले हैं क्रिस्टल के SN24 सिस्टम के बारे में जैसा कि आप जानते हैं कि पहले जो हमारा सिस्टम आता था यह जैडेक्स 24 तो क्रिस्टल ने आपको मिलती है और इसमें बेसिकली क्या चेंज किया है उन्होंने इसमें क्नेक्टर सिस्टम एक्टेंशन के लिए क्नेक्टर सिस्टम स्टार्ट कर दिया है तो क्नेक्टर में बेसिकली क्या होता है कि इसमें बहुत कंफ्यूजन पैदा हो जाता है कि कैसे हमें क्नेक्टर को ओपन करके देखते हैं तो यह हमारा internal hardware है तो यहां पर आप देखेंगे की internal hardware यह basically card-based system है यहीं मतलब that means कि card के अंदर ही आपको telephone lines मिलेंगी card के अंदर ही इसमें आपको extension मिलेंगे तो यहाँ पर आप देखें के left यहां पर 12V का एक DC adapter दिया हुआ है, जो कि आप यहां पर insert कर सकते हैं, यहां पर एक DC supply system के अंदर लगाई हुई है, और फिर यह motherboard से connected है, और इसमें आप देखेंगे कि 6 slots available है, 1, 2, 3, 4, 5, and 6, 6 slots में भी हमारा card नहीं लगा हुआ है, तो सबसे पहला slot हमारा जो start होता है, वो इस side से start होता है, यहां से start होता है, यहां पर आप देखेंगे कि जो पहला slot है, इसमें यहां पर एक transformer नज़र आ रहा है, तो यह हमारा जो card है, this is 1 trunk line and 3 extension card, यहां पर आप देखेंगे कि यह double-double transformer से यहां पर लगे हुए है, तो यह आपके 4-4 extension के card है, यहां पर इसमें जो है, आप next card भी लगा सकते हैं, जो भी आप लगाना चाहें, तो अब इसमें जो पहला card है, तो उसका जो output है, वो output आप लकर देखेंगे, तो यहां पर इसक card का output यहां पर आप लेवल है, तो इसमें, जैसे कि आप जानते हैं कि यह card हमारा 103 का card है, तो by default, by default जो extension numbers है, वो start होते है, 201, 202, 203, यानि 201, 202, 203, यह पहले card में आपको extension होंगे, और जो 4th port होगा, that will be for the result for this, the trunk, क्योंकि हमारे यहां पर trunk हमने connect किया हुए है, तो वो 4th port वो ट्रंक के लिए है, तो अब अगर हम इसका एक बार, अगर इसका connector को दिहान से देखते हैं, तो यह हमारे पास connector है, तो यह connector हमारा जो सबसे पहले इसमें, white-orange, one or two पे यहां पर देखेंगे, तो white-orange connected है, फिर उसके बाद white-green है, उसके बाद white-blue है, और उसके बाद white- brown है, तो that means कि इस तरीके से इसके इंदर pairing sequence है, मैं आपको एक बार इस चीज़ को demonstrate दिखाता भी हो, कि क्या exactly इसके इंदर pattern चलता है, तो यह देखेंगे, यहां पर आप देखेंगे, दिहान से, तो सबसे पहले यह RJ45 का जो डाइग्राम है, इसमें one or two, यह extension number one है, तो जैसे आपको pattern मिलेगा, और जो second port है, that means white, green, and green cable, तो इसके इंदर आपको extension second मिलेगा, यहां जैसे अभी की condition में बात करें, तो यहां पर 202 मिलेगा, और third extension यहां पर है, white, blue, and blue, तो that means इसके इसके इंदर आपको extension number three मिलेगा, that means 203 मिलेगा, तो 203 यहां पर extension आपको मिल गया, और जो last का port है, brown or white, जिसमें कि white brown है, और white brown है, तो उसके इंदर आपको extension number four मिलेगा, जो अब extension number four, या फिर trunk number four, तो that means कि मतब जो अगर आपने 103 का card लगा है, तो यहां पर trunk मिलेगा, और आपने 004 का card लगा है, तो यहां पर आपको extension मिलेगा, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, अब इसमें जो sequence है, 201, 202, 203, यह first card में आपको मिलेगा, trunk number होगा 601, जो कि यहां पर brown white में आपको मिलेगा, और इसी तरीके से next में 204, 205, 206, और trunk number मिलेगा 602, अब आते हैं third card की, तो third card हमारा चार extension का card लगा हुआ है, तो इसमे numbering pattern क्या होगा, बाकी अब flexible भी कर सक हैं, तो जैसे ही आप fourth उसमें लगाते हैं, तो उसमें यहां पर आपको extensions, जो इस pattern में आपको मिलेंगे, वो यहां तक 206 थक थे, यहां पर 207, 208, 209, यानि 207, 208 और 209, यह extension आपको यहां पर मिलेंगे, अब जो चोथा extension होगा, वो कैसे calculate होगा, चोथा extension क्या होगा, अग जोखिए, अब मैं आपको repeat कर रहा हूँ, यह 201, 202, 203, यह 204, 205, 206, 207, 208, 209, फिर 9 के बाद यहां पर 12 तक होगा, यानि 210, 211, 212, अब 213, 214, 215, 216, 217, 218, यानि अगर 3-3 extension हम काउंट करें, तो 201-202, इस तरीके से 218 तक यहां पर extension complete हो जाते हैं, अब 208 के बाद हमने यहां पर इसे 103 वाला कार्ड कनेक्ट किया हुआ है, तो इसमें यहां पर ट्रंक होगी, यानि 601 ट्रंक, यह भी 103 है, 601 ट्रंक, तो यानि 208 के बाद 219, यहां पर आता है, फिर 220 आता है, यहां पर आएगा, अगर आप तीसरा कार्ड आपका 4 extension का कार्ड है, तो यहां 24 जो है, इस 6 पेर में आएगा, तो यह पैटर्न इसके इंदर फॉलो किया गया है, कभी भी आपको अगर extension नमबर ज़स्ट करना है, तो आपको इस पेर नहीं जाना है, जिस जगे पर कार्ड लगा हुआ है, 201 से लेके 218 तक इसी दे जैक्स आएंगे, जहां तक भी आपकी कार्ड है, वो आपने थर्ड पर लगाया है, तो 208 है और 209 इसको आप छोड़ देंगे, यहां पर मिलेगा, तो इस तरीके से इसमें extension को आप जज कर सकते हैं, और इसको प्रोग्राम भी कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको यहां पर दिखाया, कि इसमें देखिए, सबसे प जो है, थर्ड पोर्ट एंड 7-8, फोर्थ पोर्ट, तो यहां पर आप अगर देखेंगे, तो दूसरी साइट भी आप इसमें देख सकते हैं, कि हमारे पास सबसे पहले जो है, यह यह केबल है, इस वाइट और यह क्रिस्टल पोर्ट नमबर वन, अगर हम देखेंगे, और आपका कार्ट 4 एक्सेंशन का है तो यह 4th एक्सेंशन होगा और अगर यह एक क्र्रट आपका 103 गापका है समया है, तो इस तरेका से आप क्नेक्शन इसको कर सकते हैं, और आप चाहें, तो इसमें लगा सकते हैं, मैक्सिम कार्ट की लीमिट इस सिस्टम SN 24 के अंदर जो ह हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and press the bell icon और अगर आप इससे related कोई भी inquiry चाहते हैं इससे purchase से लेके related या इसकी service से लेके related तो आप हमें contact कर सकते हैं जो हमने आपको description box में numbers mention किये हैं तो उन पर जाकर आप हम उसे विस्तार पूर्वक इ THANK YOU